हेलो दोस्तों, मैं Ankit Singh आप सभी लोगों का WisdomHub Study पर स्वागत करता हूं। तो चलिए दोस्तों, अब हम शुरू करते हैं हमारा करंट अफेयर का सेशन नंबर 62। पहले वे क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं जो मैंने आप लोगों को 61 में दिया था। तो प्रश्न यहाँ पर, कूनो पालपुर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? तो यह स्थित है मध्य प्रदेश में। ड्रैगन 22 अभ्यास किन देशों ने भाग लिया इसमें? भारत, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, जापान और दक्षिण कोरिया ने इसमें पार्टिसिपेट किया। क्वाड देशों में शामिल देशों के नाम क्या है? तो ये देश है यहाँ पर भारत, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और जापान। माया सभ्यता किस देश से संबंधित है? तो यह मैक्सिको से संबंधित है। एज़टेक सभ्यता किस देश से संबंधित है? तो यह भी मैक्सिको से संबंधित है। अब दोस्तों यहाँ पर जो हम चार टॉपिक को डिस्कस करेंगे वे टॉपिक है यहाँ पर NIMAS अभियान, सामूहिक सुरक्षा संधि संगठन CSTO, orang राष्ट्रीय उद्यान असम, pravasi भारतीय Divas 2022। तो इन चार टॉपिक के ऊपर हम यहाँ पर डिस्कशन करेंगे। तो पहला टॉपिक है यहाँ पर पहला बहुआयामी साहसिक खेल अभियान निमास। तो यह क्या है? तो देखिए, हाल ही में रक्षा मंत्री ने फ्रांस में राष्ट्रीय पर्वतारोहण और संबद्ध खेल संस्थान निमास द्वारा आयोजित भारत के पहले बहुआयामी साहसिक खेल अभियान को मंजूरी दे दी है। अगर हम यहाँ पर इस खेल के अभियान की बात करें तो अभियान की शुरुआत नवंबर 2021 में की गई थी और टीम का नेतृत्व निमास के निदेशक ने किया था, जिसमें 12 लोग, 8 सेना के जवान और अरुणाचल प्रदेश के 4 युवा शामिल थे। अभियान दल ने आल्प्स पर्वत श्रृंखलाओं में 250 किलोमीटर से अधिक शीतकालीन ट्रैकिंग की, जिसमें फ्रेंच, स्विस और इतालवी आल्प्स को कवर करने वाला टू डी मोंट ब्लांक ट्रैक शामिल किया गया था। इसमें राष्ट्रीय पर्वतारोहण और संबद्ध खेल संस्थान की अगर हम बात करें तो यह अरुणाचल प्रदेश के पश्चिम कामेंग जिले में स्थित एक उन्नत खेल प्रशिक्षण संस्थान है। यह रक्षा मंत्रालय के नियंत्रण और अधीक्षण में कार्य करता है। यह संस्थान जमीन, हवा, पानी में प्रशिक्षण प्रदान करता है, जो न केवल राज्य में बल्कि भारत में भी अपनी तरह का पहला संस्थान है। यह नागरिकों को विभिन्न प्रकार की चुनौतियों के समाधान करने के साथ-साथ साहसिक खेलों में करियर बनाने का भी अवसर देता है। तो आप देख सकते हैं निमास किस प्रकार से कार्य करता है। यहाँ पर अगर हम बात करें आल्प्स पर्वत श्रृंखलाओं की, तो आल्प्स एक असंतत पर्वत श्रृंखला है, उसमें से ये एक छोटा खंड है ये, जो उत्तरी अफ्रीका के एटलस पर्वत से दक्षिणी यूरोप और एशिया में हिमालय से आगे तक फैला हुआ है। अल्पाइन क्षेत्र में 8 यूरोपीय देश Austria, France, Germany, Italy, Liechtenstein, Monaco, Slovenia और स्विट्जरलैंड शामिल है। आल्प्स एक इंटरजोनल पर्वत प्रणाली है जो कि ओरोबायोम टाइप का कैटेगरी में आता है। मध्य और भूमध्य यूरोप के बीच एक संक्रमण क्षेत्र का हिस्सा है ये वाला। मोंट ब्लांक सबसे ऊंची चोटी है इसकी।
यद्यपि वे पैलियोजीन और नियोजीन काल, जो कि लगभग पैंसठ मिलियन वर्ष से 2.6 मिलियन वर्ष पूर्व का समय काल है, के दौरान निर्मित अन्य पर्वत प्रणालियों की तुलना में उच्च तथा व्यापक नहीं है ये, जैसे कि हिमालय जो कि एशिया की महान पर्वत श्रृंखला है, और एंडीज एवं रॉकी पर्वत जो कि क्रमशः दक्षिणी अमेरिका और उत्तरी अमेरिका में स्थित है, जो कि भौगोलिक घटनाओं के लिए उत्तरदायी है। अल्पाइन शिखर एक यूरोपीय क्षेत्र को दूसरे यूरोपीय क्षेत्र से अलग करते हैं और यूरोप की कई प्रमुख नदियों का स्रोत है। आल्प्स से उद्गमित नदियों का जल अंततः उत्तर भूमध्य सागर, एड्रियाटिक सी और काला सागर तक पहुंच जाता है और उसमें जाकर के ड्रेन कर देता है। अगला टॉपिक है यहाँ पर सामूहिक सुरक्षा संगठन। तो यह क्या है? तो देखिए, हाल ही में कजाकिस्तान के राष्ट्रपति ने सामूहिक सुरक्षा संधि संगठन से देश में चल रहे विरोध प्रदर्शनों को प्रतिबंधित करने के लिए आह्वान किया है, ताकि ये जो भी प्रदर्शन किए जा रहे हैं इन पर शांति स्थापित की जा सके। तो यह क्या है? तो देखिए, अगर हम इनकी बात करें कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन की, तो ये एक अंतर सरकारी सैन्य संगठन है जो कि छः देशों का संगठन है ये, जो 2002 से लागू हुआ था। उन्नीस सौ इक्यानवे में एक स्वतंत्र गणराज्य बनने के बाद मध्य एशियाई देश पर शासन करने वाले शासकों में अस्तित्व को खतरे में डालने वाले विरोधों पर अंकुश लगाने के लिए इसने कजाकिस्तान को प्रभावित करना शुरू कर दिया था। अगर हम इस संगठन के इतिहास की बात करें तो वर्ष उन्नीस सौ बानवे में सोवियत संघ के बाद के छह राज्यों ने स्वतंत्र राज्यों के राष्ट्रमंडल से संबंधित रूस, आर्मेनिया, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान के सामूहिक सुरक्षा संधि पर हस्ताक्षर किए थे। इसे ताशकंद पैक्ट या ताशकंद संधि के रूप में भी जाना जाता है। सोवियत संघ के बाद के तीन अन्य राज्यों अजरबैजान, बेलारूस और जॉर्जिया ने अगले वर्ष हस्ताक्षर किए, पर संधि उन्नीस सौ चौरानवे में प्रभावी हुई थी। पाँच साल बाद नौ में से अजरबैजान, जॉर्जिया, उज्बेकिस्तान को छोड़कर बाकी सभी राज्यों ने इस संधि को पाँच और वर्षों के लिए नवीनीकृत करने पर सहमति व्यक्त की थी। वर्ष 2002 में उन छह राज्यों ने सी एस टी ओ को एक सैन्य गठबंधन के रूप में मानने पर सहमति व्यक्त कर दी थी। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो इसका मुख्यालय मॉस्को में है, जो कि रूस में है। सदस्य देश की बात करें तो वर्तमान में आर्मेनिया, बेलारूस, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, रूसी संघ और तजाकिस्तान इसके सदस्य हैं। इसके उद्देश्य की अगर हम बात करें तो साइबर सुरक्षा और स्थिरता सहित शांति, अंतर्राष्ट्रीय और क्षेत्रीय सुरक्षा को मजबूत करना, स्वतंत्रता की सुरक्षा, सदस्य देशों की क्षेत्रीय अखंडता और संप्रभुता को स्थापित करना इसका उद्देश्य है। दोस्तों, अगला टॉपिक है यहाँ पर ओरांग राष्ट्रीय उद्यान। तो यह ओरांग राष्ट्रीय उद्यान चर्चा में क्यों है? तो इसमें को चर्चा में रहने का एक कारण है घड़ियाल। तो असम सरकार ने घड़ियाल के संरक्षण के लिए ओरांग राष्ट्रीय उद्यान को उसके मौजूदा आकार से तीन गुना अधिक विस्तृत करने हेतु प्रारंभिक अधिसूचना जारी की है, इसलिए यह चर्चा में है।
तो अगर हम बात करें इस घड़ियाल के बारे में तो घड़ियाल जिसे गेवियल भी कहते हैं, यह एक प्रकार का एशियाई मगरमच्छ है जो अपने लंबे पतले थूथन के कारण अन्य से अलग होता है। ये मगरमच्छ सरीसृपों का एक समूह है जिसमें मगरमच्छ, घड़ियाल, कैमन आदि शामिल होते हैं। भारत में मगरमच्छों की तीन प्रजातियां पाई जाती है। वे यहाँ पर घड़ियाल जो कि IUCN के रेड लिस्ट में बहुत ही गंभीर ग्रस्त श्रेणी में है, जिसे कहा जाता है गेवियलिस गैंगेटिक्स, मगर जिसे IUCN के सुभेद्य श्रेणी में रखा गया है, और खारे पानी का मगरमच्छ जो कि IUCN की लिस्ट में कम चिंतनीय है। तो ये तीन घड़ियाल भारत में पाए जाते हैं। तीनों को साइट्स के परिशिष्ट वन और वन्य जीवन संरक्षण अधिनियम 1972 के अनुसूची एक में सूचीबद्ध किया गया है। अपवाद के रूप में अगर हम बात करें तो Australia, Indonesia, Papua New Guinea की खारे पानी की मगरमच्छ आबादी को साइट्स की परिशिष्ट टू में शामिल किया गया है। घड़ियाल के निवास स्थान की अगर हम बात करें तो इसको यहाँ पर तीन रूप से क्लासिफाइड किया गया है, प्राकृतिक आवास, प्राथमिक आवास और माध्यमिक आवास। प्राकृतिक आवास में भारत के उत्तरी भाग का ताज़ा पानी वाला क्षेत्र आता है। प्राथमिक आवास में चंबल वाला क्षेत्र आता है जो कि यमुना की सहायक नदी है। माध्यमिक आवास में घाघरा, गंडक, गिरवा, रामगंगा और सोन नदी इसमें आते हैं। तो गिरवा नदी का उत्तर प्रदेश क्षेत्र, रामगंगा नदी का भी झार उत्तराखंड वाला क्षेत्र और सोन नदी का बिहार का क्षेत्र। महत्व की अगर हम बात करें इसके तो घड़ियाल की आबादी नदी के स्वच्छ पानी के संकेतक को बताता है ये। संरक्षण के प्रयासों की अगर हम बात करें तो लखनऊ उत्तर प्रदेश के कुकरेल घड़ियाल पुनर्वास केंद्र व प्रजनन केंद्र है। राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है, यहाँ पर इसका संरक्षण किया जाता है। इन घड़ियालों को किन प्रकार के जोखिमों का सामना करना पड़ता है तो नदी प्रदूषण में वृद्धि, बांध निर्माण, बड़े पैमाने पर मछली पकड़ना और बाढ़ इसका एक कारण है। अवैध बालू खनन व अवैध भी घड़ियालों के जोखिम के लिए कारण उत्पन्न कराते हैं। यहाँ पर ओरांग राष्ट्रीय उद्यान की अगर हम बात करें तो ओरांग राष्ट्रीय उद्यान को राजीव गांधी ओरांग राष्ट्रीय उद्यान के नाम से भी जाना जाता है। यह असम के दर्रांग और सोनितपुर जिले में ब्रह्मपुत्र नदी के उत्तरी तट पर अठहत्तर दशमलव आठ एक वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। यहाँ पर इसे उन्नीस सौ पिचासी में एक वन्य जीव अभ्यारण्य के रूप में स्थापित किया गया था, लेकिन उन्नीस सौ निन्यानवे में राष्ट्रीय उद्यान के रूप में घोषित कर दिया गया था। इसे 2016 में देश का 49वां टाइगर रिजर्व घोषित किया गया। इसे कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान का छोटा रूप भी माना जाता है, क्योंकि दोनों पार्कों में से एक समान परिदृश्य है जिसमें दलदल, जलधाराएं और घास के मैदान स्थित है। यह ब्रह्मपुत्र नदी के उत्तरी तट पर गैंडों का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है। अरुणाचल प्रदेश में कामलांग टाइगर रिजर्व को पचासवां नवीनतम टाइगर रिजर्व के रूप में घोषित किया गया है। आसाम में वन्य जीवों के संरक्षित के लिए अगर अन्य क्षेत्रों की आसाम में स्थित वन्य जीवों के संरक्षण के लिए अन्य संरक्षित क्षेत्रों की बात करें तो डिब्रू सैखोवा राष्ट्रीय उद्यान है, मानस राष्ट्रीय उद्यान है, नामेरी राष्ट्रीय उद्यान है, कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान है, देहिंग पटकाई रायमोना राष्ट्रीय उद्यान है, बरनाडी वन्यजीव अभ्यारण्य यहाँ पर स्थित है, जिन्हें आप अपने मैप में देख सकते हैं।
दोस्तों, यहाँ पर अगला टॉपिक है प्रवासी भारतीय दिवस 2022। हर वर्ष 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है, भारत के विकास में प्रवासी भारतीय समुदायों के योगदान को चिन्हित करने हेतु। अगर हम इस दिवस के पृष्ठभूमि की बात करें तो 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाने के रूप में इसलिए चुना गया क्योंकि इसी दिन वर्ष 1915 में महात्मा गांधी प्रवासी के रूप में दक्षिण अफ्रीका से लौटे थे, जिन्होंने भारत के स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व किया और भारतीयों के जीवन में हमेशा के लिए बदल दिया। वर्ष 2003 में pravasi Divas मनाने की शुरुआत की गई, लेकिन वर्ष 2015 में इसे संशोधित किया गया और हर दो वर्ष पर इसे मनाने का निर्णय लिया गया। यह तब तक विषय आधारित है सम्मेलन था जिसे हर वर्ष अंतरिम अवधि के दौरान घोषित किया जाता था और इसको मनाया जाता था। प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन हर दो वर्ष में आयोजित किया जाने लगा है। अब वर्तमान में प्रवासी भारतीय दिवस 2021 का जो थीम था वो था यहाँ पर सोलहवां पीबीडी सम्मेलन वस्तुतः नई दिल्ली में आयोजित किया गया था, जिसका विषय था यहाँ पर आत्मनिर्भर भारत में योगदान। इस दिन सरकार प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार भी प्रदान करती है। यह एक अनिवासी भारतीय या भारतीय मूल के व्यक्ति और अनिवासी भारतीय या भारतीय मूल के व्यक्तियों द्वारा स्थापित एक संचालित एक संगठन संस्था को दिया जाने वाला सर्वोच्च सम्मान है, जिन्होंने विदेश में भारत को बेहतर ढंग से समझने में महत्वपूर्ण योगदान दिया है तथा भारत के कारणों और चिंताओं का मूर्त रूप देने में समर्थन किया है। इसके महत्व की बात करें इस पुरस्कार के, इस दिवस के, तो यह प्रवासी भारतीय समुदाय को सरकार और देश के मूल लोगों के साथ जुड़ने के लिए एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ये कन्वेंशन दुनिया के विभिन्न हिस्सों में रहने वाले प्रवासी भारतीय समुदायों के बीच नेटवर्किंग में बहुत बड़ा उपयोगी है और उन्हें विभिन्न क्षेत्रों में अपने अनुभव साझा करने में सक्षम बनाता है। प्रवासी भारतीयों से संबंधित सरकारी पहलों की अगर हम बात करें तो प्रवासी कौशल विकास योजना है, जो कि प्रवासी भारतीय कारीगरों और कामगारों के कौशल विकास की प्रक्रिया को संस्थागत बनाना है। प्रवासी बच्चों के लिए छात्रवृत्ति कार्यक्रम है। स्नातक पाठ्यक्रमों हेतु भारतीय मूल के व्यक्तियों और अनिवासी भारतीय छात्रों को प्रतिवर्ष सौ छात्रवृत्तियाँ प्रदान की जाती है। भारत को जानो कार्यक्रम, यह भारतीय मूल के युवाओं जो कि 18 से 30 वर्ष के हैं को उनकी भारतीय मूल और समकालीन भारत से परिचित कराता है। ये ई माइग्रेट सिस्टम, यह एक विदेशी नियोक्ता डेटाबेस है। यह कल्याण सुनिश्चित करता है कि प्रवासियों के शोषण पर कोई रोक लगाया जा सके। वज्रा जो कि उन्नत संयुक्त अनुसंधान संकाय का दौरा है, योजना है ये। यह एक रोटेशन कार्यक्रम को औपचारिक रूप देता है, जिसमें शीर्ष एनआरआई वैज्ञानिक, इंजीनियर, डॉक्टर, प्रबंधक और पेशेवर एक संक्षिप्त अवधि के लिए भारतीय सार्वजनिक क्षेत्र के संगठनों की सेवा करते हैं और अपनी विशेषज्ञता को सेवा प्रदान करके देश की सेवा करते हैं। ये तो दोस्तों यहाँ पर हमने चार टॉपिक को डिस्कस किया। इन चार टॉपिक से संबंधित कुछ प्रश्न हैं। मुझे उम्मीद है कि यदि आप लोगों ने इन सभी को ध्यानपूर्वक सुना है तो इन सभी प्रश्नों के जवाब आप कमेंट सेक्शन में आसानी से दे पाएंगे। तो प्रश्न है यहाँ पर, आल्प्स पर्वत श्रृंखला किस महाद्वीप में स्थित है? अल्पाइन देशों में शामिल यूरोपीय देश कौन-कौन से हैं? सी एस टी ओ का पूरा नाम क्या है? यह कब लागू हुआ था तथा इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? औरांग राष्ट्रीय उद्यान को किस वर्ष राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया और यह किस राज्य में स्थित है? किस वर्ष से pravasi Divas मनाने की शुरुआत की गई थी? इन सभी प्रश्नों के जवाब आप कमेंट सेक्शन में दीजिए। ये वीडियो यदि आप लोगों के लिए लाभदायक साबित होते हैं तो इन्हें आप देखिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।
चलिए फिर से मुलाकात होगी। Have a good day. जय हिंद, जय भारत।